दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं switzerland में वर्क परमिट को लेकर के। अगर आपका भी ड्रीम हो switzerland में जाके जॉब करने का, तो आज का इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना चाहिए। वैसे आप जानते ही होंगे switzerland बहुत ही सुंदर कंट्री होने के साथ साथ यहाँ कोई भी जा करके जॉब कर सकता है, क्योंकि ये एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है। दोस्तों, अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि क्या हमें वहाँ जाने के लिए आईएल्स पास करना ज़रूरी है। तो मैं आगे बताऊंगा कि कितना परसेंट चाहिए अगर आपको आईएल्स लिखना भी है और किसको ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। ये भी हम बात करेंगे आज कि क्या सैलरी मिलता है, कौन-कौन सा जॉब अवेलेबल है और कौन-कौन सा टाइप का वीज़ा है। तो तमाम चीज़ों के बारे में दोस्तों अभी हम विस्तार से बात करेंगे आगे। नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel. अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं आप लोगों के लिए। शुरू करते हैं दोस्तों। फिलहाल switzerland में 1,25,000 से भी ज़्यादा जॉब वैकेंसीज हैं। अगर आप switzerland के वेबसाइट पर जाकर चेक करेंगे तो आपको इन डिटेल्स में पता चल जाएगा। सबसे पहले जानते हैं कि switzerland जाने के लिए कौन-कौन सा टाइप का वीज़ा होता है, आप किस टाइप का वीज़ा में आप जा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टूरिस्ट वीज़ा। अगर आप एज एन टूरिस्ट जाते हैं तो आप टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करके जा करके वहां आपका वीज़ा को कन्वर्ट कर सकते हैं जॉब वीज़ा में। अगर आपको एम्प्लॉयर मिल जाता है, अगर आपको एम्प्लॉयर कोई जॉब ऑफर करता है, तभी जाके आप अपना टूरिस्ट वीज़ा को वर्क परमिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा है दोस्तों, इस वीज़ा को शेंगेन वीज़ा भी कहा जाता है। यह 90 दिन का वैलिडिटी रहता है, ठीक है। 90 दिन के बाद आप वहां रह नहीं सकते। हालांकि इसका क्या होता है, आप 90 दिन का वीज़ा तो मिल रहा है, लेकिन 6 महीने के अंदर आप 6 महीने के अंदर ही है 90 दिन आप वहां रह सकते हैं, उसके आगे आप नहीं रह सकते। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो परमिट है दोस्तों वो है परमिट बी, ठीक है। आप अलग कंट्रीज में देखते हैं डी कैटेगरी वीजा होता है वर्क परमिट का, यहाँ पर परमिट बी होता है। ये एक वर्क परमिट वीजा होता है जिसका वैलिडिटी मैक्सिमम 5 ईयर तक रहता है। ये जो वर्क परमिट है ये स्किल्ड कैटेगरी जॉब्स को मिलता है, तो ये बी कैटेगरी वीजा होता है। ये जो वीजा दोस्तों 5 साल तक वैलिड हो सकता है। 5 साल के बाद आपको फिर इसको आप रिन्यू कर सकते हैं। ये वीजा उनको मिलता है जिनका हाई स्किल्ड है, ठीक है। हाई स्किल्ड वालों को वीजा मुहैया किया जाता है। हालांकि इस वीजा को आपको पाने के लिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स भी प्रोड्यूस करना पड़ता है, जैसे कि आपका हाई स्किल का सर्टिफिकेट्स, आपका PCC, bank balance, accommodation letter, flight ups and down tickets, और आपका जो वीजा है आप खुद अप्लाई नहीं कर सकते। switzerland का जो भी वीजा आप जाते हैं दोस्तों वर्क परमिट में, ये सारे वीजा आपका एम्प्लॉयर ही आपके बिहाफ में अप्लाई कर सकता है। कोई थर्ड पार्टी आपके नाम पे वीजा अप्लाई नहीं कर सकता है apart from your particular employer company. दूसरा है दोस्तों परमिट जी। जी कैटेगरी के जो वीजा है वो सिर्फ ईयू में जो रहता है उन लोगों के लिए ये वीजा दिया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों परमिट एल। परमिट एल का जो वीज़ा है, वर्क परमिट जो है, ये वन ईयर तक वैलिड रहता है। वन ईयर के बाद आपको फिर से रिन्यू करना होता है। अब बात करते हैं कि परमिट एल कौन अप्लाई कर सकता है। अगर आप एज ए सीजनल वीज़ा जा रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कोई स्टूडेंट हैं वहाँ पर ट्रेनिंग जा रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप किसी कंपनी का वॉलेंट्री करने जा रहे हैं, गवर्नमेंट का हो या फिर किसी कंपनीज का हो, चाहे कोई फंक्शंस का हो, तो आप एज ए वॉलंटियर कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। ये जो परमिट है दोस्तों, परमिट एल है, ये परमिट को भी आपका एम्प्लॉयर ही अप्लाई कर सकता है। अगर आप चाहें तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये जितना भी कैटेगरी मैंने बताया, सारा कैटेगरी का जो वीज़ा है दोस्तों, आपका एम्प्लॉयर ही अप्लाई कर सकता है आपके बिहाफ में। इसके अलावा है रिसर्चर्स परमिट, जो साइंटिस्ट होते हैं या फिर कोई कोई और चीज़ का रिसर्च करते हैं, ठीक है, वो लोग को ये जो वीज़ा है ये मिलता है। और जो नेक्स्ट है वो है आर्टिस्ट परमिट्स। अगर कोई आर्टिस्ट है, जैसे कि इंडिया में हम जानते हैं बहुत सारे एक्टर्स होते हैं, ठीक है, या फिर जो आर्टिस्ट का काम करते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं आर्टिस्ट परमिट में और switzerland पहुंच सकते हैं। switzerland एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री है दोस्तों, जहां पर हर कोई जाकर घूम कर आना पसंद करेगा। अगर आपको वहाँ पर वर्क परमिट मिल जाता है तो सोने पे सुहागा हो जाता है। और आज मैं जो बात कर रहा था वर्क परमिट के लिए, मैं बात कर रहा हूँ स्पेसिफिक होटल मैनेजमेंट स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपने होटल मैनेजमेंट किया हुआ है और आप एज ए शेफ़ हैं और आपका अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, मैं डिटेल्स में बता देता हूँ। अगर आपने होटल मैनेजमेंट यानी बैचलर इन होटल मैनेजमेंट किया है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। डिप्लोमा वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते जो वैकेंसी आई है, ठीक है। और आपका एक्सपीरियंस मिनिमम आठ से दस साल का होना चाहिए और आप मल्टी क्यूजिन में एक्सपर्ट होना चाहिए, तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका एज लेस देन 45 होना चाहिए और आपके पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है। दोस्तों, इस जॉब में अप्लाई करने के लिए आपके पास सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो वह है पीसीसी, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट होना जरूरी है। आपके पास होना चाहिए वैलिड पासपोर्ट, जिसका वैलिडिटी मिनिमम दो साल का होना चाहिए। आपके पास होना चाहिए यूरोपास एंड कवर लेटर। इसके अलावा आपका जो भी एजुकेशन सर्टिफिकेट्स, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स और आपका जो पासपोर्ट जो मैंने कहा, इसका पूरा स्कैन कॉपी चाहिए रहता है शुरू से लेकर आखिरी तक, क्योंकि मैंने पहले ही मेंशन कर दिया है कि जो इंटरनेशनली एक्सपीरियंस्ड बंदा है वही इसमें अप्लाई कर सकता है। जिनका ओनली अपने ही कंट्री में एक्सपीरियंस है वो इसमें एलिजिबल नहीं है। तो अगर आपका भी एक्सपीरियंस है एज ए शेफ तो आप ये सारे जॉब में अप्लाई कर सकते हैं। बात करें अगर सैलरी का, तो सैलरी इसमें 4000 यूरो से लेके 6000 यूरो तक कंपनी ऑफर कर रही है। और बात करें वर्किंग आवर्स का, तो 45 आवर्स पर वीक आपको काम करना होगा। और बात करें लीव का, यानी छुट्टी का, तो दोस्तों 28 दिन पेड लीव होता है। दोबारा से बता दूं, जो व्यक्ति सोचता है कि अगर मैं एज ए टूरिस्ट वीज़ा में जाता हूं switzerland तो क्या मैं उसको कन्वर्ट कर सकता हूं वर्क परमिट में, तो जी हाँ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉयर आपको पहले से ऑफर लेटर दे दिया है तो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपके बिहाफ में आपका एम्प्लॉयर ही आपका वर्क परमिट अप्लाई करता है। ध्यान देने की बात है, switzerland में जॉब लेना इतना आसान नहीं है या फिर वीज़ा लेना भी इतना आसान नहीं है। हाँ, अगर आपके पास प्रॉपर प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर आप सोचते हैं कि मैं टूरिस्ट वीज़ा में चले जाऊं, तो टूरिस्ट वीज़ा में जाने के लिए अगर आप एक एम्प्लॉई हैं, कहीं पर काम करते हैं, तो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो तो आपका थ्री मंथ्स का पे स्लिप होना चाहिए वैलिड, ठीक है, और छः महीने का बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए और तीन महीने का आईटीआर होना चाहिए। उसके बाद पासपोर्ट और अब जो भी सीवी वगैरह जो बनाते हैं वो चल जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, आपका जो प्रेजेंट एम्प्लॉयर है उनसे एक एनओसी लेना पड़ता है कि वो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देंगे कि आप अगर जा रहे हैं एक दो महीने के लिए switzerland तो उनको कोई प्रकार प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप बिजनेसमैन हैं और आप जाना चाहते हैं एज ए टूरिस्ट, ठीक है, तो आपके पास सबसे पहले तो पासपोर्ट होना चाहिए, आपका थ्री मंथ्स का आईटीआर होना चाहिए, छः महीने का बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए और आपके पास इतना बैलेंस होना चाहिए कि आप वहाँ पर तीन महीना इजीली रह सकते हैं, क्योंकि जो मिनिमम डेज ऑफ स्टे होता है वो थ्री मंथ्स का, नाइन्टी डेज का होता है दोस्तों। तो आपको ये दिखाना है गवर्नमेंट को कि आपका तीन महीने के लिए कोई प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, उतना फंड्स होना चाहिए। इसके अलावा आपको प्रॉपर प्रॉपर आइटिनरी देना है, जैसे कि फ्लाइट, आप फ्लाइट कब यहाँ से उड़ रहे हैं, ठीक है, वहाँ जाने के बाद कौन सा होटल में आप स्टे करेंगे, यानी कि आपका एकोमोडेशन, फिर वहाँ पर आप कहाँ कहाँ जगह में जाकर रुकने वाले हैं, ठीक है, यानी कि हर होटल का ब्यौरा आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जब आप रिटर्न आते हैं तो रिटर्न का फ्लाइट टिकट चाहिए। इसके अलावा आपको ट्रैवल इंश्योरेंस ज़रूरी है, ठीक है। तो ये था तमाम इन्फॉर्मेशन अबाउट switzerland, चाहे वो ट्रैवल वीज़ा हो, चाहे वो वर्क वीज़ा हो, चाहे वो एल कैटेगरी हो, चाहे वो रिसर्चर वीज़ा हो, चाहे वो आर्टिस्ट वाला वीज़ा हो, चाहे परमिट बी वीज़ा हो, चाहे वो शेंजन वीज़ा हो। मैंने तमाम वीज़ा के बारे में बहुत शॉर्ट में बताया है। अगर आपको किसी वीज़ा के बारे में इन डिटेल्स में जानना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा जो वीज़ा आप जानना चाहेंगे उस वीज़ा के बारे में इन डिटेल्स में वीडियो लेकर के आने का, ताकि आपको बहुत आसानी हो जाए। और अगर आपको हमसे कोई पर्सनल काउंसलिंग लेना हो दोस्तों, तो जो नंबर दिखे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और अपना स्लॉट बुक करें, ताकि आपको आपका जो सपना है वो सपना को पूरा करने में आसानी हो। So guys, thank you so much for watching. मिलते हैं इसी तरह का एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।